बॉलिवुड ऐसी जगह जहां अगर हर फिल्म हिट ना हो तो लोग एक्टर्स को भूलने लगते हैं ऐसे में उनके दिल में जगह बनाने के लिए जरूर है कि एक्टर्स अच्छी फिल्में देते रहें आप जैसे इन सितारों को ही ले लेजिए इनकी फ्लॉप फिल्मों का अबरन इतना बढ़ता जा रहा है कि करिया डूबने की कागार पर पहुँच गया है रंडबीर कपूर की ये जवानी है दीवानी के बाद एक भी हिट फिल्म नहीं आई है उनकी रोई बेशर्म बॉम्बे वेलवेट और तमाशा बॉक्स आर्फस पर बुरी तरहें हपिट पिछले साल अई दिल है मुश्किल भी कोई खास कमाल नहीं कर सकी एक वक्त बॉलिवुड की टॉप हिरोईन रही कट्रीना के पास अब ज्यादा फिल्में भी नहीं है फितूर फेंटम और पार बार देखो किपटने के बाद कट्रीना को भी एक हिट फिल्म जल्द ही चाह रंगून नेशनल अवार्ड विनर और लेडी खान का ही जाने वाली विद्या को हिट फिल्म दिये एक अरसा हो गया है 2012 में उनकी फिल्म कहानी के बाद उनकी सभी फिल्में बुरी तरह से फ्लॉट हुई उनकी आने वाली फिल्म बेगम जान से ना ही सिर्फ उन हैं बलकि उनके फैस को भी काफी उमीदे हैं अर्जुन कपूर की पिछले सल्लाय फिल्म की एंट का को वैसे तो तारीफे मिली थी लेकिन दर्शकों ने इस फिल्म को ज्यादा पसंद नहीं किया था दो सटेट्स के बाद उनकी एक भी हिट फिल्म नहीं आये है परेनीती चोपड़ा अपनी पहली ही फिल्म से हिट हो गई थी लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि वो वन हिट वांडर बनकर रहे जाएं इश्क जादे के बाद आश्क उनकी फिल्म में बड़े परदे पर ज्यादा दि टिक नहीं पाई भाग मिलका भाग में फरहान अख्तर ने जो कमाल किया था वैसा कमाल वो बाकी फिल्मों में करने में नाकाम रहे शादी के साइट अफेक्ट्स और अजीर अच्छी स्टार कास्ट होने के बावजूद फ्लॉप रही दबंग गलसोना अक्शी सिना का करिय दूबने की कागार पर है उनकी हाल ही में रिलीज हुई फिल्में फॉस्ट दो और अकिरा को ज्यादा दर्शक नहीं मिले थे सैफ अली खान को एक हिट फिल्म दिये जमाना गुजर चुका है उनकी पिछली जितनी भी फिल्में आहें सभी बुरी तरहें फ्लॉप हुई है जैकलीन फर्नांडेस ने एक फ्लॉप से अपने करिया की शुरुवात की थी उनकी कुछ फिल्में हिट हुई लेकिन अब उनका करिया वापस उसी जगह पहुँच गया है स्टुडेंट ओफ दी एक से जब सिधार्थ मलहुत्रा ने अपने करिया की शुरुवात की थी तब लगा था कि बॉलिवुड में नए स्टार की इंट्री हो गई है लेकिन सिधार्थ तो वान हिट वांडर बनके रह गए उसके बाद आश उनकी सभी फिल्में फ्लोट हुई आधिक्या रॉय कपूर ने साइट आक्टर बनकर अपना करिया शुरू किया था उनकी फिल्म आशिकी दो जबरदस्ट हिट हुई थी लेकिन वही उनकी बाकी फिल्में फ्लोट रही फिल्हाल उनके पास कोई प्रोजेक्ट नहीं है अर्जुन रामपाल की पिछले कुछ समय में इस भी फिल्में फ्लोट रही है हाल ही में विद्याब बालन के साथ आई, कहानी दो भी कोई कमाल नहीं कर सकी थी, अगर डेडी भी फ्लॉट होती है तो कहीं उनका करिया खत्म ना हो जाए, इमरान हाश्मी ने अपने लंबे करिये में कई हिट फिल्में दी हैं, लेकिन लगता है कि पिछले कुछ समय से उनक बुरा वक्त चल रहा है, तब ही तो एक हिट फिल्म दी उन्हें सालों हो गए हैं